तो जैसा कि पिछले एपिसोड में हमने देखा था, वांगलिंग यहाँ पर डिसीजन ले चुका था कि अब तो इनको निपटा के रहूंगा और एक एक करके ये जो नए छह प्लेनेट बने थे वुल्फ क्लैन के, ज़्यादातर लोगों को यह डिवोर कर जाता है। और तभी ये ग्रीन वुल्फ यहाँ पर प्रकट होता है। अब आगे वांगलिंग को यहाँ पर दिखाया जाता है, इसकी आंखें लाल चमक रही थी और जो इसका ओरिजिन सोल का इंजरी था वो अब थोड़ा सा रिकवर हो चुका था और इसने यहाँ पर रेस्ट्रिक्शन फ्लैग भी लगाए थे। तो एक प्लेनेट तो यहाँ पर पहले कोलैप्स करता है, हालांकि प्लेनेट अबेंडेंट था लेकिन इसमें फिर भी स्पिरिचुअल एनर्जी ठीक ठाक था और वांगलिंग ने इसे जानबूझ के कोलैप्स करवाया था ताकि जब वो बंदा आ रहा है, क्योंकि इसको अंदाजा हो गया था तो इसके इंपैक्ट की वजह से इधर तब तक निकल जाएगा, लेकिन साथ में बाकी भी पांच प्लैनेट्स को एक्सप्लोड करवा देता है। ऐसा लग रहा था मानो अपोकैलिप्स आ गया है, मतलब जैसे दुनिया का विनाश होता है। और तूफान की तरह था जिसके बीच में ये जो बर्ली मैन था ये फंस जाता है और इस दौरान ये जो भेड़िए वो अपनी आवाज निकालते हैं, कुछ वैसी आवाज निकालता है और इसके पीछे में इसका जो ग्रीन साइज का वो शैडो वुल्फ प्रकट हुआ था, वो थोड़ा वीक हो जाता है बट फिर भी बाहर निकल पाता है और वांगलिंग को डिवोर करना चाहता था। जैसे भेड़िए चंद्रमा की तरफ देखते हैं और उसे मानो डिवोर करना चाहते हैं, कुछ वैसा। अब वांगलिंग भागते भागते टॉर्टोइज शेल को प्रकट करता है और ये शेल काफी बड़ा होने लगता है। ये इसे ओल्ड वर्मिलियन बर्ड ने दिया था, ये वही था एंशिएंट सोल रेस्ट्रिक्शन। तो फिलहाल ये वांगलिंग की रक्षा करता है और जब वुल्फ का इस शेल से टक्कर होता है तो शेल थोड़ा सा सिकुड़ जाता है और वांगलिंग इसे स्टोरेज स्पेस में रखकर भाग जाता है। तो ग्रीन वुल्फ जो था, पहले तो वो जो कोलैप्स हुआ था उसकी वजह से डैमेज हुआ था और अब फिर इस शेल की वजह से और कोलिशन की वजह से ये लगभग लाख फीट पीछे जाके गिरता है। वांगलिंग अब स्पेशल बेंडिंग यूज करके भागने वाला था बट इसकी नजरें उस लड़की के ऊपर पड़ चुकी थी। भागते भागते मतलब उसकी तरफ ये देख रहा था। लड़की को क्या पता था कि वांगलिंग कितना शातिर है। बर्ली मैन वांगलिंग को चेस करने वाला था पर तब इसका एक्सप्रेशन बदलता है। ये फील करता है कि इसकी बॉडी में इथीरियल फ्लेम जलना शुरू हो गया था, अंदर से जलना ये शुरू हो चुका था और चीखना शुरू करता है। अब इसे समझ में आता है इथीरियल फायर और ये खून की उल्टी करता है। लड़की भी थोड़ा सा डर जाती है और इस दौरान ये अपने थर्ड आई को टच करती है कि मैं सीलिंग एक्सटर्मिनेशन क्लैन के डिसेंडेंट हूँ। उम्मीद है आप डिसेंडेंट समझते होगे, मतलब खानदानी या जो भी। और ये बोलती है तो मैं अपने क्लैन के सील को यूज करना चाहूँ ताकि इस बंदे को रोक पाऊँ। वांगलिंग जैसे दिखता है इसकी आंखों में चमक आ जाता है क्योंकि वो जो छह प्लैनेट्स थे जो कोलैप्स हुए थे उसके बीच में वांगलिंग ने ब्लडी स्वॉर्ड छिपा के रखा था, काफी अच्छे से छिपा के रखा था, तो इन्होंने उसे देख नहीं पाए थे। लेकिन अचानक से अब ये बाहर निकलता है और लड़की की तरफ बढ़ता है और स्पीड तो आपको पता है कि ब्लडी स्वॉर्ड बहुत फास्ट है और सीधा इस लड़की के थर्ड आई की तरफ बढ़ता है और सीधा इसके थर्ड आई को पेनेट्रेट कर देता है और फिर वापस आ जाता है और वांगलिंग भाग जाता है। एकदम क्लीन और प्रिसाइज, सही मौके का वो वेट कर रहा था। बर्ली मैन हैरान था और अब और ज्यादा डरता है कि यार एक तो ये इथीरियल फायर कल्टीवेटर है, लेकिन शुरू में यूज नहीं किया था इसने। इसने देखा जब मैं ज्यादा ही पागल हो गया, मतलब इमोशन ज्यादा ही निकल रहे थे, तब यूज किया। फिर इसने वो तलवार छिपा के रखा था, वेट कर रहा था डाओ मास्टर मायोयन के इस मेडिन का जान लेने के लिए। क्या खतरनाक प्लान है।
फिर वो तलवार, वो भी काफ़ी फास्ट था, बहुत शार्प भी था, और इसे पता था शायद कि मैं थर्ड स्टेप कल्टीवेटर हूँ तो शायद इस तलवार को झेल पाऊँ, बट ये लड़की नहीं। Wanglin से इसे ज़्यादा डर नहीं लगता, उसके प्लान से, उसके ट्रेजर से डर लगता है। शायद इसे ये भी लगता है कि Wanglin ने इस लड़की के क्लैन को पहचान लिया होगा, क्योंकि लड़की का जो क्लैन है सील एक्सटर्मिनेटिंग क्लैन, बहुत पावरफुल है। छोटे क्लैन है बट बहुत पावरफुल, क्योंकि वो Wanglin के स्पेल्स को भी सील कर सकती है। फिलहाल लड़की का वो जख्म तो भर जाता है, लेकिन वहां पर परमानेंट एक निशान आ जाता है, निशान। और ये बोलती है यार इसको सब पहले से पता था, और ये भी बोलती है शायद उसे ये भी पता है कि मैं सीलिंग एक्सटर्मिनेशन क्लैन की हूँ, तो उसने प्लेनेट जानबूझ के एक्सप्लोर करा था और बीच में छिपा के रखा था उस वर्ड को। वह स्माइल करती कि पूरा प्लान उसका यही था कि वो मुझे मार दे, लेकिन ये डर भी रही थी, स्माइल तो था बट डर भी रही थी कि उसे जब पता चल गया कि हम दुश्मन हैं तो फिर वो सोचता भी नहीं है चाहे मैं लड़का हूँ या लड़की हूँ, कोई भी हो। और हमारे मास्टर ने भी शायद इसके स्ट्रेंथ को कम में आंका था, बस हमारे क्लैन के पास वो थ्री सोल स्पेल्स है, नहीं तो मैं मर चुकी होती, यानी शायद ये तीन बार तक बच सकती है, एक बार मर चुकी थी। और लड़की बोलती कि इसको चेज करते रहो नॉर्थ ईस्ट डायरेक्शन में, एक लाख सॉरी एक करोड़ तिहत्तर लाख मतलब जो भी किलोमीटर्स पे, इसे हमें मारना पड़ेगा, क्योंकि ये भाग भी जो रहा है ना, डायरेक्शन इसका फिक्स है, इसे कहाँ जाना है। और ये हैरान हो जाती कि वो जो डायरेक्शन था वो Ancient Order Tomb का था, कि ये वहां क्यों भाग रहा है। तो उस डायरेक्शन में एक रिफ्ट दिखाया जाता है जिसके अंदर में एक अलग दुनिया थी, Ancient Order Tomb, जहां पर फॉग भी दिख रहे थे। इवन थर्ड स्टेप कल्टीवेटर भी ऐसे प्यार से नहीं जा सकता भाई अंदर, सिवाय मेरे। तो यहाँ पर ये जो डेंस ऑरा था इसमें एक रिजेंटमेंट था, एक प्रतिशोध वाली भावना थी, क्योंकि अंदर में बहुत सारे एंशिएंट गॉड्स के सर थे, डीमंस के और डेविल्स के भी, जो कि स्टोन प्लेटफॉर्म पर रखे हुए थे। और ये ऑरा बाहर तक फैल रही थी, एक मिलियन किलोमीटर तक। तो बाहर में बहुत सारे कल्टीवेटर्स खड़े थे, देख रहे थे कि अंदर कैसे जाना है। और कुछ लोगों को तो बस ये ऑरा फील करके हटना पड़ता है, जो कि अंदर से बीच बीच में आ रहा था, जैसे समुद्र की लहरें आती हैं जाती है, कुछ वैसा। एक ओल्ड मैन थे जो कि फोर्थ हेवन ब्लाइट के थे, वो जल्दी से पीछे नहीं हट पाए तो फॉग उन्हें पकड़ लेता है और फिर चीखते चाकते निपट जाते, मतलब बस हड्डियां दिखती हैं। और फॉग फैलते जाता है दो मिलियन, तीन मिलियन, पाँच मिलियन, सौ मिलियन किलोमीटर तक। जो भी लोग बीच में आते हैं वो निपट जाते हैं। लेकिन सभी लोग नहीं मरते थे, कुछ कल्टीवेटर ऐसे थे, मतलब दस में से हर एक कल्टीवेटर उनका पावर लेवल बढ़ जाता था, मतलब वाइटैलिटी बढ़ जाता था और एक मार्क प्रकट होता था, जवान भी दिखने लगते थे। और ये अंदर खींचे चले जाते थे, जो कि Ancient Order Tomb का रास्ता था। इन पे जो मार्क थे वो नंबर के टाइप बनते थे। और इस समय डाओ मास्टर माईविन का जो अवतार था वो काफ़ी तेजी से पीछे हट रहा था, वो दस मिलियन किलोमीटर पीछे आ चुका था, बट भागना नहीं चाहता था, इसे अंदर जाना था, क्योंकि इसे पता था यार ये Ancient Order Tomb है, इसमें बहुत सारे पावरफुल चीज़ें मिल सकती है। मतलब ऐसे भी मेथड है क्योंकि हर एक जो थर्ड स्टेप का कल्टीवेटर होता है वो वॉइड टर्बुलेंट रियल में जाना चाहता है, यानी जो थर्ड स्टेप का आखिरी रियल है। तो फिलहाल ये अपने जॉस फ्लेम रियल्म को खोल लेता है, जिसके अंदर में बहुत सारे सोल्स जो कि ब्यूटीफुल मैन और वुमेन थे उन्हें देखा जा सकता था। और ये आदेश देते कि अंदर बढ़ो। अब फॉग फैलता है तो उसकी वजह से इनका चालीस परसेंट जॉस फ्लेम के जो सोल्स थे वो डिस्ट्रॉय हो जाते हैं, इनका भी चेहरा पीला पड़ जाता है। और अब तक तो बस ये तीन कदम ले पाए थे, फिर एक कदम और लेते दांत पीसते हुए साठ परसेंट जॉस फ्लेम के सोल्स डिस्ट्रॉय हो जाते हैं। ये खून की उल्टी करते। अब ये सोचते कि यार मुझे जाना चाहिए बाई फोर्स। अब ये सोचते यार एक अवतार ही जाएगा, एक बार दाव खेल ही लेता हूँ। इनके अवतार का पावर लेवल स्पिरिट वॉइड पे था, वो भी मिड स्टेज में। और फॉग जैसे ही इन्हें टच करता है इनका कल्टीवेशन गिरना शुरू होता है। अर्ली फेज स्पिरिट वॉइड, फिर peak nirvana void late stage, mid nirvana stone, फिर अर्ली स्टेज में आ जाता है निर्वाणा वॉइड के, और ये खून की उल्टी करते हैं, बॉडी धीरे धीरे खत्म होने लगती है। लेकिन तभी एक नंबर वाला मार्क इनके थर्ड आई पर बन जाता है और जैसे बनता है एक सक्शन फोर्स इन्हें अंदर खींच लेता है। इन्हें समझ में आ जाता है कि थर्ड स्टेप के कल्टीवेटर इस फोर्स को रेजिस्ट कर सकते हैं, लेकिन निर्वाणा वॉइड अर्ली फेज से ऊपर का कोई बंदा अंदर नहीं जा सकता, इसलिए इनका पावर लेवल गिर के निर्वाणा वॉइड के अर्ली फेज में आ गया था। तो ऐसा बहुत सारे लोगों के साथ होता है। इस समय काफी दूर में वेस्टर्न साइड में, फॉग के वेस्ट साइड में एक मून गेजर सरपेंट को दिखाया जाता है। इसके ऊपर में एक ओल्ड मैन बैठे हुए थे जिनके ऊपर यिन और यांग टैटू था। ये फॉग को देख रहे थे, एक सील बनाते हैं और इनके जो ओरिजिन सोल का कुछ हिस्सा था वो बाहर निकलता है। और यहाँ पर तीन लोग दिखते हैं, वुडोंग चांग, जीजिंग टियान और मून गेजर सरपेंट। और ये बोलते हैं ओल्ड मैन कि तुम तीनों Ancient Order Tomb के अंदर जाओगे। अगर आपको याद होगा तो मुझे जीजिंग टियान याद है, शायद इसे थोड़ा सा एंशिएंट गॉड का पावर मिला था, बट वांगलिंग ने इसे शायद निपटा दिया था, शायद ये बच गया होगा। वुडोंग चान भी वांगलिंग को मारना चाहता था और मून गेजर सरपेंट में शायद अंदर गया था। खैर जो भी हो हमें पता चली जाएगा। तो फिलहाल मून गेजर सरपेंट और इन दोनों पर मार्क बन जाते हैं, वही नंबर वाला, और ये तीनों अंदर चले जाते हैं। ओल्ड मैन फॉग से दूर आ जाते हैं, एक प्लेनेट पर प्रकट होते हैं और अपने कल्टीवेशन में लग जाते हैं। फिर यहाँ पर वो भी आए थे जिन्हें ओल्ड वर्मिलियन बर्ड, वो बीस्ट स्किन वाले जो कि पॉइजनस ऑरा को कल्टीवेट करते हैं, ये वो थे। और ये पीछे हटते रहते, एक कल्टीवेटर को अंदर फेंकते तो वो मर जाता है। ऐसे करते करते आठवां कल्टीवेटर बच जाता है जो कि एक ओल्ड मैन था, काफी बीमार भी था, लेकिन जब ये टच करता है फॉग तो नंबर मार्क बनता है, थोड़ा स्टेबल हो जाता है। इस दौरान ये जो ओल्ड मैन थे लिजार्ड वाले, ये अपनी जो ओरिजिन ऑरा थी इस बंदे के अंदर डालने लगते कि इसको पोजेस कर लो। फिलहाल ये इनकी पूरी ऑरा तो नहीं डाल सकते थे, तो ये अपना बाहर निकल आते और उस बंदे के अंदर अपनी ऑरा डाल देते हैं। इधर वांगलिंग स्पेस डिस्टॉर्शन करके यानी बेंडिंग करके यहाँ पर प्रकट होता है, हजार फीट आगे बढ़ता है और फिर हैरान हो जाता है क्योंकि एक लहर इसकी तरफ बढ़ रहा था। ये भी सोचता भाई ये क्या है। भागते भागते हल्का सा अपना जो सोल का हिस्सा था वो ऑल सीर वाले सोल में डाल देता है ताकि फ्यूचर को प्रेडिक्ट कर पाए। इसे इतना पता चला था कि इस डायरेक्शन में भागने पर फायदा होगा। फिलहाल इसके थोड़ी दूर पर ब्लैक होल बनता है और वही बर्ली मैन दोबारा से प्रकट होता है। लड़की मरी नहीं थी। अब ये जो बर्ली मैन इस ऑरा को देखता तो इसकी भी फट जाती है, ये जो वेव आ रहे थे, लेकिन फिर से वांगलिंग पर चार्ज करता है एक टेक्निक यूज करके ये डायरेक्शन एक्सट्रीम वुल्फ डाओ, और आठ डायरेक्शन में दस दस हजार फीट के भेड़िए प्रकट होते हैं। बट वांगलिंग आगे बढ़ता है बहुत तेजी से, लेकिन फॉग भी तो आ रहा था। फॉग वांगलिंग पर मतलब वांगलिंग के आर पार निकल जाता है और बाकी आठ वुल्फ से भी टकराता है। आठों वुल्फ समाप्त हो जाते हैं। बर्ली मैन को भी ये जो फॉग था डिवोर कर जाता है, उसे समझ में नहीं आता कि भाई चल क्या रहा है। पीछे भागने को देखता है बट शायद ये लेट हो चुका था। और इसके थर्ड आई पर एक मार्क बनता है, वही नंबर मार्क, क्योंकि इसका पावर लेवल वैसे भी निर्वाणा वॉइड अर्ली फेज में ही था। बट ये चीखता है क्योंकि राइट शोल्डर पर इसकी इंजरी थी, तो शायद वो और खुल जाती। लड़की भी अटैक करना चाहती थी बट उसे मौका नहीं मिलता फॉग की वजह से, और फॉग की वजह से ये मर जाती, मतलब इसके कंकाल बन जाते, बट कंकाल गायब नहीं होता, एक ग्रे लाइट निकलता है और ये फिर से जन्म लेने लगती, मतलब वो स्किन बनने लगते हैं। बट अब लड़की डरी हुई थी क्योंकि एक बार वांगलिंग ने मारा था, एक बार ये फॉग मार चुका था, और डर इसलिए रही थी कि अभी ये फॉग के अंदर ही तो क्या फिर से मरेगी। और ये फॉग से भागना चाहती थी बट फॉग का स्पीड बहुत फास्ट था। जितना कि ये डर रही थी वैसा कुछ होता नहीं है। फॉग अब इसके बॉडी में एंटर करता है और इसका जो मार्क था, नंबर मार्क इस पे भी बन जाता है और इसका वाइटैलिटी रिस्टोर हो जाता है और इसे भी फॉग अंदर खींच लेता है। बर्ली मैन को तो वो खींच ही चुका था। वांगलिंग ये सब देखता है और वांगलिंग दिमाग लगा लेता है कि ये दो बार मर चुकी है, ये सीलिंग एक्सटर्मिनेशन क्लैन ये थोड़े अलग है, ऐसा दिमाग लगाता है। लेकिन इतना तो समझ में आ रहा था कि यार ये डरी हुई थी, क्योंकि जितना वांगलिंग दिमाग लगाता है उसके हिसाब से अगर ये तीसरी बार मारी तो ये मर जाएगी। लेकिन वांगलिंग के साथ वैसा नहीं होता जैसा बाकी लोगों के साथ हो रहा था। ये जो फॉग आता है ये एंशिएंट गॉड ऑरा में बदल जाता है, जिसको इसके स्टार्स एब्जॉर्ब कर लेते हैं। लेकिन इस ऑरा के अंदर थोड़ा वो डेथ एनर्जी था, वो रिजेंटमेंट था, वो प्रतिशोध की भावना थी। तो इसलिए वांगलिंग के मन में बहुत सारे वो गुस्से वाले विचार आते हैं, लेकिन फिलहाल ये सप्रेस कर लेता है और जो अंदर में वो नेगेटिव ऑरा थी उसे बाहर निकाल देता है। हालांकि वांगलिंग को ये ऑरा अंदर खींच नहीं पाती, इसकी आंखें चमक रही थी। अब इसे समझ में आता है कि नंबर मार्क क्या है। Number mark basically ancient god की भाषा है। शायद ये वही जगह है जहां से ग्रीड आया था, जिसके बारे में वो मुझे बता रहा था। जैसे वो जो बर्ली मैन था उस पर चौदह नंबर था, लड़की पे उनतीस था। अब ये सोचता है यार ये जगह तो खतरनाक है, जाऊं कि नहीं। तीन सांस का समय लेता है, फिर सोचता है यार क्या ही फर्क पड़ता है, क्या पता ये दोबारा कब खुलेगा या खुलेगा भी नहीं, देख ही लेते हैं Ancient Order Tomb क्या है इसमें खास बात, बाकियों से तो मुझे ज़्यादा ही फायदा मिलेगा। तो वांगलिंग अब खुद से आगे बढ़ता है। एक चीज़ वांगलिंग अब सोचता है, जब ये सॉवरिन से फाइट करके आया था तो ये सॉवरिन के आइडेंटिटी को डाउट करने लगा था, लेकिन जैसे इस फॉग में एंटर करता है इसका दिमाग शांत हो जाता है, मानो फॉग एक अलग दुनिया हो, और वो जो डाउट था वो और बढ़ने लगता है, मतलब जैसे ये भुला चुका था। वांगलिंग को और गुस्सा आता है और सीधा भी अंदर बढ़ने लगता है कि देख लूंगा माँ की आंख। ये बहुत सारे लोगों को देखता है, किसी पर सैंतीस नंबर लिखा था तो किसी पे पैंतालीस तो किसी पे इकहत्तर, और बहुत सारे मतलब इसे प्लेटफॉर्म दिखाई देते हैं जो कि मतलब हवा में तैर रहे होंगे, जहां पर बहुत सारे एंशिएंट गॉड्स वगैरह के सर पड़े थे। पर तभी अचानक से इसके पीछे का फॉग थोड़ा सा ऐसा गोल गोल घूमता है और एक बंदा बाहर निकलता है। ये मिडिल एज मैन था, हैंडसम था, मानो लड़की के समान था, लेकिन चेहरा पीला पड़ा हुआ था और इसके आसपास नौ स्टैचूज थे और इस पर कोई मार्क नहीं था। और जब ये वांगलिंग को देखता तो और शॉक्ड हो जाता है, क्योंकि इसे पता था यार ये तो फॉग बहुत पावरफुल है, लेकिन ये बंदा यहाँ पर आ चुका है। अब ये लेडीज टाइप लड़का वांगलिंग से बोलता कि फेलो कल्टीवेटर क्या तुम मेरी मदद कर सकते हो? पर तभी एंशिएंट स्टार सिस्टम में बाउंडलेस स्टार डोमेन, मतलब एक अलग स्टार डोमेन था। एक बड़ा सा महल को दिखाया जाता है जो कि छिपा हुआ था, मतलब कोई इसे जल्दी ढूंढ नहीं सकता। जहाँ पर कुछ मोमबत्तियां जल रही थी और मोमबत्ती जलती थोड़ा आवाज आता है, कुछ वैसी आवाजें थी। यहाँ पर एक कुआं को आप देख सकते हो जिसके अंदर पानी था। पानी मिरर के समान था, मतलब रिफ्लेक्शन दिखता था। तो ये अगरबत्तियां भी दिख रही, मोमबत्तियां भी दिख रही थी। रियल और फेक का आप पता नहीं कर सकते। यहाँ पर एक फिगर दिखता है जो कि ब्लैक रोब से अपने को ढका हुआ था और अंदर में मोमबत्तियों के अलावा एक वाइट फिगर, वाइट बालों वाले इंसान को भी देखा जा सकता था। यह था वांगलिंग। मतलब ये तीन अगरबत्तियां वांगलिंग को घेर के थे, ऐसे मानो कोई सील कर रहा था। लेकिन जैसे वांगलिंग फॉग में एंटर करता है, इस कुएं में भी थोड़े से रिपल्स आते हैं और ये फोर्स अलग था जो कि इस दुनिया का ही नहीं था। और वांगलिंग का जो फिगर यहाँ पे फंसा हुआ था वो गायब हो जाता है Ancient Order Tomb की वजह से। ये ओल्ड मैन बोलता है यार इस बंदे को मैंने पकड़ ही लिया था fishing the moon in the well से, थोड़ा सा और समय चाहिए था। तो समझ लो भाई वो बंदा कौन था, मतलब उसने वांगलिंग को अभी तक नहीं छोड़ा था। खतरनाक बंदा यार ये सॉवरेन। और जैसे ही बंदा ये वाटर सरफेस को टच करने वाला था, पानी में से एक ब्लू लाइट बाहर आता है जो कि इस फिंगर से आके टकराता है और अंदर से आवाज आती है कि मैं ये चीज़ों को इग्नोर कर सकता हूँ कि तुमने fishing the moon in the well का मार्क उस बंदे पे छोड़ दिया है, लेकिन अगर तुमने उसे मारा तो मैं आगे आऊँगा। ब्लैक रोब वाला बंदा भी थोड़ा सा शांत हो जाता है और कहता है लेकिन तुम मेरे मैच नहीं हो। आवाज़ आती है कि मैं तुम्हारी इंजरियों को और ज़्यादा बाहर निकाल सकता हूँ। अब ये ओल्ड मैन जो था वो बोलता नहीं है और बोलता है हमारा एग्रीमेंट हुआ था। फिर ये बोलते हैं, मतलब ब्लू लाइट वाले, कि तुमने बोला था मैंने काम कर दिया था। फिर इधर से आवाज़ आती है कि तुम अपने वाइफ की बॉडी नहीं चाहते हो और तुम ये कैसे भूल गए कि तुम एंशिएंट स्टार सिस्टम के पांच मास्टर्स में से एक हो। अब जो ब्लू लाइट वाली आवाज़ थी वो शांत हो जाते हैं। फिर बोलते हैं थोड़ी थकी आवाज़ में कि मैं फादर भी हूँ। फिर ये जो ब्लैक रूप वाला बंदा था ओल्ड मैन, ये बोलता है ठीक है इस बार बस, और ब्लू लाइट भी यहाँ से गायब हो जाता है। तो भाई समझ गए ना, वो डाउ मास्टर ब्लू ड्रीम थे, मेरी जो समझ है। तो इस बंदे ने वो फिशिंग वाला मार्क छोड़ दिया वांगलिंग पे, तो इसे ये कभी भी एक्टिवेट कर सकता है। खतरनाक। फिलहाल Ancient Order Tomb को दिखाया जाता है फॉग के बीच में। वो बंदा पूछा था वांगलिंग से क्या तुम मेरी मदद कर सकते हो, बट वांगलिंग सीधा आगे बढ़ जाता है क्योंकि किसी को जानता नहीं तो मदद क्यों करूं। और ये समझ जाता है कि अगर ये वुमेन जो भी है, मतलब बंदा है, बाई फोर्स यहाँ पर आ सकता है, मार्क भी नहीं है, तो इसका कल्टीवेशन बाहर में बहुत स्ट्रांग होगा। और वांगलिंग अब सोच रहा था कि यार जब तक मैं फॉग से बाहर था अचानक से वो मेरे अंदर डाउट आ रहा था, लेकिन मैं फॉग में एंटर किया तो मेरा दिमाग शांत हो गया, तो कुछ तो बात है, इसलिए और चौकन्ना हो जाता है। मतलब वो जो डाउट आ रहे थे इसके मन में उधर, क्योंकि सॉवरिन खेल कर रहा था, इसे पता भी नहीं था। फिलहाल ये जो वोमेन इस बंदा था Ancient Order Tomb से हजार फीट की दूरी पे था, लेकिन अब ये आगे मूव नहीं कर पा रहा था क्योंकि आगे में फॉग और डेंस थे। और ये बोलते शायद मैं अपने बॉडी के साथ बाई फोर्स अंदर एंटर नहीं कर सकता। और ये इसके ऊपर से ये बंदा, इसके ऊपर तो मार्क भी नहीं आया था, और इसके अलावा शायद वो टाउसेन भी आया होगा, और शायद ये वही बंदा है जिसने मेरे यंगर सिस्टर के सेवेंथ अवतार को मारा था। अब इसके आसपास जो नौ स्टैचूज थे वो चमकने लगते हैं। जब लाइट चमकती तो एक वुमेन बाहर आती है जो कि दिखने में काफी सुंदर थी। बाल मतलब कमर तक थे, वाइट ड्रेस पहना था और इस लड़की की बॉडी में नाइन रेज ऑफ लाइट को देखा जा सकता था। और लड़की के थर्ड आई पर एक मार्क बनता है और ये फिर आगे बढ़ जाती है। और मिडिल एज स्कॉलर जो था अब ये पीछे हटने लगता है और ये मन में बोलता है कि यार बस मैं अपने अवतार को भी सकता हूँ। लेकिन ये इस दौरान बोलता है कि यार इस बंदे के बॉडी में, यानी जो एंशिएंट गॉड था भी, मैं वो जो fishing the moon in the well वाली ऑरा फील कर रहा था, और जितना मुझे पता है एंशिएंट स्टार सिस्टम में उसके अलावा कोई ये स्पेल यूज नहीं कर सकता, मतलब ये प्रेडिक्ट कर लेता है। फिर ये बोलता है कि यार एल्डर सिस्टर और आठवीं यंगर सिस्टर बहुत सालों से गायब है। सेकंड एल्डर सिस्टर उन्होंने किसी को ढूंढ लिया है अपने लिए काम कराने को, और मेरी वो लोमड़ी फोर्थ यंगर सिस्टर वो तो टाउसेन को शायद कंट्रोल कर रही है। और फिर फिफ्थ यंगर सिस्टर जिसने एक बॉडी को ले लिया है, डाओ मास्टर ब्लू ड्रीम से शायद रिलेटेड है। मुझे भी किसी को ढूंढना पड़ेगा जो मेरे साथ काम करे, लगता है मैं अकेले छूट जाऊंगी। और ये मिडिल एज स्कॉलर फिगर जो था थोड़ा पीछे हट जाता है। अब ये फॉग से बाहर निकलने ही वाला था, फिर अचानक से रुकता है क्योंकि फॉग में एक मैडनेस हो रहा थी। और यहाँ पर एक आवाज़ आती है कि तुमने अगर मुझे बोला भी नहीं होता तो मैं यहाँ पर खुद आता। डैम वुमेन, इस गॉड के लिए चुप हो जाओ, शट अप। अब हंसने की एक आवाज़ आती है और बोलती है मतलब कि तुम जितने क्रेजी हो गए मेरे लिए उतना फ़ायदा है, क्योंकि तुम्हारे साथ रहना ज़्यादा फ़ायदेमंद है सेलेस्टियल सॉवरिन से तो। और फॉग के आसपास एक बंदा प्रकट होता है, वो टाउसेन था जो कि इस समय काफ़ी गुस्से में था और जो इससे कंट्रोल कर रही थी, मतलब शायद वो थर्ड सिस्टर या जो भी थी, वो टाउसेन का आईब्रोज से आती कि आप थर्ड सिस्टर, आप भी अपने ऑरा के साथ अंदर एंटर नहीं कर सकती। मिडिल एज जो स्कॉलर था वो इस आवाज़ को सुनता है और ये आवाज़ बोलती है हुई मेजी शायद है कि आप तो अभी तक वर्जिन हो, मतलब सेलेस्टियल सॉवरिन ने आपको फर्नेस के लिए पाला था, मतलब कि अपने ऑरा बढ़ाने के लिए, लेकिन वो यूज़ नहीं कर पाए, चलो आप किसी और के काम आ जाओगे। फिलहाल वो जो मिडिल एज मैन स्कॉलर थे जो कि बेसिकली लेडीज़ थी, अपनी ऑरा को छिपा के आई थी, वो यहाँ से निकल जाती है। तो ये जो बोल रही थी वो तो एंशिएंट गॉड के एक आई में बैठी थी, तो वो अंदर जा सकती थी। इधर वांगलिंग आगे बढ़ता है, एक पावरफुल फोर्स इसे रोकने को देखता है, बट ये लाइट और शैडो शील्ड से बच जाता है और जिसने भी अटैक किया था उस पर काउंटर हो जाता है, क्योंकि यही खासियत है इसकी। पर जिसने भी अटैक किया था वो तुरंत पीछे भाग जाता है और जो भी लोग यहाँ अंदर एंटर करते हैं इस रिफ्ट से वो अलग अलग जगह पे प्रकट होते हैं, जहाँ पर बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स देखे जा सकते थे, बहुत सारे सर्वे। और इस समय एक मिडिल एज्ड मैन जिसने डाविश रोब पहना था वो पीछे भाग रहा था, चेहरा पीला पड़ा हुआ था क्योंकि इसी ने वांगलिंग पर अटैक किया था और लाइट और शैडो शील्ड की वजह से इसका अटैक इसी पे पड़ गया था। वांगलिंग की जब नजरें आगे बढ़ती है तो बहुत सारे कल्टीवेटर्स अपने आप पीछे हट जाते हैं, मतलब ऑरा फील करके। और इनका काम एक ही था कि एक ग्रुप में काम कर रहे थे कि किसी को मारो और उसके ट्रेजर्स छीन लो। ये जगह काफ़ी बड़ा था, मतलब कल्टीवेटर्स ठीक ठाक आ चुके थे, बट फिर भी उतना क्राउडेड नहीं था। तो वांगलिंग इतना तो समझ जाता है कि इस पर किसने अटैक किया था, तो ये उसी तरह पड़ता है। मिडिल एज मैन का कल्टीवेशन ज़्यादा नहीं था थर्ड हेवंस ब्लाइट पे। उसे ये लगा था कि यार मेरे से हायर लेवल भी होगा तो स्नीक अटैक में तो इंजर्ड कर ही दूंगा, क्योंकि जब यहाँ पर कोई भी आता है तो थोड़ा पैनिक तो कर ही रहा होता है, और जब मैं इंजर्ड कर दूंगा तो बाकी ये कल्टीवेटर साथ दे ही देंगे, लेकिन ऐसा कुछ हो नहीं पाया था। और मिडिल एज मैन थोड़ा शातिर भी था, तो जैसे इसका अटैक विफल होता है यह भागना शुरू कर चुका था। और वांगलिंग अब इसके करीब पहुंचता है और इसका गुस्सा तो वैसे भी था, सीधा एक मुक्का इसके चेस्ट में मारता है। बंदा खून की उल्टी करता है और ब्लड एस्केप यूज करता है। अब वांगलिंग इसे भागने तो दे नहीं सकता था और एक वॉर स्प्रिंट से इस पर अटैक कर देता है। और जैसा कि ये भाग रहा था फॉग के बीच में, ये पाम प्रिंट इसे हिट करता है और इसका ओरिजिन सोल अब गायब होने लगता है और फाइनली मारा भी जाता है। अब लोगों को समझ में आ जाता है कि यार ये बंदा है पावरफुल, फालतू में इसे पंगा नहीं लेने का। और कुछ लोग तो वांगलिंग को ध्यान से देखते कि यार ये बंदा फैमिलियर दिख रहा है, खास करके एक लड़की जो कि एक प्लेटफॉर्म पर शांति से बैठी थी। ये वही लड़की थी जो सीलिंग एक्सटर्मिनेशन क्लैन वाली थी, जिसका अब एक ही लाइफ बचा था। बर्ली मैन जो था वो हेवनली वुल्फ क्लैन का, उससे ये सेपरेट हो चुकी थी। बट इसकी किस्मत खराब थी कि ये वहीं पर आई जहाँ पर वांगलिंग आया था। अब वांगलिंग एक प्लेटफॉर्म पर पहुंचता है जो जहाँ पर एक एंशिएंट गॉड का हेड था। अब इसके जो शायद आईब्रोज थे वहाँ के पावर को किसी ने निकाल लिया था। वांगलिंग इसको ऑब्जर्व कर रहा था क्योंकि यहाँ पर एक वो रिपल्सन फोर्स भी था। तभी अचानक से एक फोर्स ये फील करता है, एक वुमेन जो कि सफेद कपड़ों में थी प्रकट होती है, बाल मतलब कमर तक थे। इवन वांगलिंग भी हैरान हो जाता है इन्हें देखकर, क्योंकि भाई वो जो मिडिल एज स्कॉलर था ये कुछ वैसा ही दिख रही थी, बस वो लड़का दिख रहा था ये लड़की है। वुमेन इन वाइट भी वांगलिंग को देखती और जैसे दोनों एक दूसरे को देखते, लेकिन तभी Ancient Order Tomb में कुछ हरकतें होना शुरू हो जाती है, क्योंकि अभी जो फॉग था वो अचानक से और वायलेंट होने लगता है, मानो यहाँ पर ड्रैगन्स बन रहे हो। और जो एंशिएंट स्टार सिस्टम में ये फॉग फैला था धीरे धीरे वो गायब हो जाता है। बाहर से Ancient Order Tomb अब बंद हो चुका था और वांगलिंग अब डेंजर फील करता है। अब जैसे ही ये जो फॉग अंदर में थे ये काफ़ी तेजी से मूव करते हैं और जिसे भी टच करते हैं बंदे निपटने शुरू हो जाते हैं। वांगलिंग जहाँ पर खड़ा था वहां से भी एक फॉग आगे बढ़ता है, लेकिन वांगलिंग क्योंकि प्लेटफॉर्म पर कूद जाता है तो इससे वो फॉग कुछ नहीं करता। तो बहुत सारे कल्टीवेटर्स को समझ में आ जाता है कि भाई प्लेटफॉर्म पे कूद जाओ, बट यहाँ पर टोटल निन्यानवे प्लेटफॉर्म थे जिन पर वो फोर्स खत्म हो चुका था, लेकिन कुछ ऐसे प्लेटफॉर्म थे जिस पर वो रिजेक्शन फोर्स था, जहाँ पर आप ऐसे जा नहीं सकते, बैरियर के समान था। और लोग बहुत सारे थे। दो लोग जैसे कि एक प्लेटफॉर्म पर आते हैं, उन्हें लगता है वो सेफ हो गए, तभी अचानक से एक दस हजार फीट का फॉग का फोर्स बनता है, वो पूरा प्लेटफॉर्म को ही निकल जाता है, जहां पर एक एंशिएंट डेविल का सर था और ये दो कल्टीवेटर्स पूरी तरह से गायब ही हो जाते हैं। तो पचास प्लेटफॉर्म पर धीरे धीरे दो लोग पहुंच चुके थे, दो दो लोग। वांगलिंग भी ये सब देख रहा था। अभी एक सील बनाता है और इसका जो प्लेटफॉर्म था इसे ये घेर देता है सील से, जो दस हजार फीट का था, ताकि कोई और न चढ़ पाए। अभी भी दो सौ कल्टीवेटर्स बचे थे और तिरालीस प्लेटफॉर्म बचा था। और सीधा सीधा था कि भाई अगर आपको जीना है तो चुराना पड़ेगा, आपको फास्ट रहना पड़ेगा। एक और चीज़ था कि अगर दो लोग एक ही प्लेटफॉर्म पे उतरते तो दोनों मारे जाएंगे। तो इस समय दस कल्टीवेटर वांगलिंग वाले प्लेटफॉर्म पर कूदते हैं कि यार मरना तो वैसे भी है, यहाँ अगर सफल हो गए तो बच भी सकते हैं। तो फॉक्सी फैलते रहता है और जो तिरालीस बचे प्लेटफॉर्म थे उस पर बस तिरालीस लोग ही आ सकते थे। लोगों को समझ में भी आ चुका था कि भाई एक प्लेटफॉर्म पर एक ही लोग रह सकते हैं। और जो वांगलिंग की तरफ चार्ज किए थे, वांगलिंग उन्हें ब्लॉक कर देता है। और दस लोग जो इस पर अटैक किए थे उसमें जो सबसे पावरफुल था वो फोर्थ हेवेंस ब्लाइट पे था, बाकी उतने स्ट्रांग नहीं थे, लेकिन फिर भी सबका पावर लेवल निर्वाणा क्लिनजर में तो था ही।
और वांगलिंग को आता है गुस्सा, क्योंकि देखो जब कोई लोग मर रहे होते हैं तो उनका पूरा पावर लगाते हैं, जितना होता है उससे ज़्यादा भी लगा सकते हैं। लेकिन वांगलिंग अब गुस्से में एक पाम प्रिंट फिर से चला के मारता है और कई सारे तो मर जाते हैं। और इस दौरान जब फॉग आगे बढ़ता है तो इनको डिवोर कर जाता है। वांगलिंग का गुस्सा बढ़ता है क्योंकि अभी एक मरा था, अभी नौ लोग और थे, और एक एक करके ये सबको निपटाने लगता है। और वांगलिंग वो डेवोरिंग टेक्निक से इससे भी डिवोर कर जाता है, जैसे एक बंदा ब्लडी स्कल यूज करता है और वांगलिंग बोलता है तुम लोग मानोगे नहीं, अब छह बचे थे। और वांगलिंग अब स्वॉर्ड एनर्जी यूज करता है। तीन में से जो एक वुमेन थी और दो मेल थे, उसमें से दो मारे जाते हैं। और जो ये लेडी थी उसके तो राइट आर्म को ये काट देता है और ये लड़की मरना भी नहीं चाहती थी, तो दूसरे प्लेटफॉर्म की तरफ बढ़ जाती है। तो तिरालीस प्लेटफॉर्म जो बचे थे उसमें से अट्ठाईस को कुछ लोग कवर कर लेते हैं और वांगलिंग की तरफ जो भी लोग आए थे, जो बचे कुछ तीन चार लोग थे, वो भाग जाते हैं। वांगलिंग इस दौरान बाकी प्लेटफॉर्म की तरफ देखता है तो फाइनली इसे वो सीलिंग एक्सटर्मिनेशन क्लैन वाली लड़की दिखाई देती है, जो कि फिलहाल एक प्लेटफॉर्म पर बैठी थी और इसका थर्ड आई चमक रहा था, जो कि प्लेटफॉर्म को कवर करके था। कोई कितना भी अटैक कर ले उसे ब्रेक नहीं कर पा रहा था। इनके अलावा पांच और लोग थे जो वांगलिंग का ध्यान आकर्षित करते हैं, वो वुमेन बड़े बालों वाली। और इस लेडी के प्लेटफॉर्म के कोई भी करीब जाता तो वो चीखने लगता, मतलब आंखों से ब्लड आने लगता। पावरफुल पॉइजन उन्हें हिट कर रहा था। फिर एक मिडिल एज मैन थे जो कि इस समय वाइन पी रहे थे, तलवार इनका धंसा हुआ था और एक मैन इन पर्पल एक प्लेटफॉर्म लेकर थे जिनके अंदर से यिन एनर्जी बाहर निकल रही थी। बाकी जो बचे दो थे उसमें से एक थिन मैन था, मतलब थोड़ा पतला, जिसने ब्लैक कपड़े पहने थे, आंखें बंद थी, बहुत फास्ट था। इवन वांगलिंग भी उसके स्पीड के बराबर नहीं था, जो भी उसके करीब आता वो निपट जाता, मतलब इतना फास्ट अटैक करता था। और आखिरी जो बंदा था वो काफ़ी मोटा था, एकदम गोलू मोलू था। तो जो एलिमिनेशन होता है बहुत खतरनाक होता है। नब्बे परसेंट लोग यहाँ पर मर चुके थे, अट्ठाईस लोग ही बचे थे। वांगलिंग अपना आराम से बैठ के कल्टीवेट करता है और जो इसने ब्लड वगैरह एब्जॉर्ब किया था उससे अपने बॉडी को रिकवर कर रहा था। खास करके इसने फायर यूज ही नहीं किया कि कोई इसे पहचाने या जान पाए या स्पेल्स वगैरह। लेकिन लोग चौकन्ने थे, एक दूसरे को ऑब्जर्व कर रहे थे, जिससे वांगलिंग कुछ लोगों पर फोकस किया था। खास करके जो मैन इन पर्पल था वो बोलता है यार ये बंदा, मतलब वांगलिंग की तरफ देखकर कि इसने अपने बैटल प्रोवेस को ज़्यादा रिलीज नहीं किया। खास करके जब इसने एक बार दहाड़ मारा था, मतलब वांगलिंग एक बार दहाड़ मारता है तो एक बंदे की बॉडी कोलैप्स कर जाती है। कुछ लोग इसके रूथलेसनेस को नोटिस करते हैं, मतलब, मतलब बंदा बहुत डेमोनिक है। खास करके वो फैट मैन गोलू मोलू हंसता है वांगलिंग की तरफ देखकर और एबेकस लेके खेल रहा था वो, कुछ गेम समझ लो। और लड़की जो थी सीलिंग एक्सटर्मिनेशन क्लैन वाली, वो तो उसके डरी फटी हुई थी कि यार ये तो मुझे मार के रहेगा, मुझे हेल्प चाहिए होगा। और एक ओल्ड मैन जो कि वांगलिंग पर पहले अटैक किया था बट वांगलिंग ने इसे छोड़ दिया था, तो वो अपना एक प्लेटफॉर्म मिल चुका था, तो यार मैं अब इससे पंगे नहीं लूंगा। फिर वो जो लेडी थी जो अवतार के रूप में आई थी, उस लड़के जैसे दिखने वाले लड़की के अंदर से, वो वांगलिंग की तरफ देखती, एकदम शांत थी, शायद ये थर्ड इंपीरियल कॉन्कुबाइन है, I guess so. तो सभी लोग एक दूसरे को ऑब्जर्व कर रहे थे, हील कर रहे थे, लोग शांत हो चुके थे, फॉग भी शांत हो जाता है। पर इस दौरान एक कल्टीवेटर उठता है और एक ट्रेजर की तरफ बढ़ता है, जो मतलब उसके प्लेटफॉर्म पर था, एक सबके मतलब प्लेटफॉर्म पर एक एक एंशिएंट डेविल या डीमन का खोपड़ी तो पड़ा ही हुआ है। वांगलिंग देखता तो इसके पास में एक तीस फीट का एंशिएंट डेविल का ट्रेजर था, बट वो खास नहीं था। लेकिन फिर से कुछ चेंजेस होने लगते हैं आसमान में, बिजलियां कड़कने लगती हैं और सभी जो प्लेटफॉर्म थे अट्ठाईस वो ट्रेम्बल करने लगते हैं, क्योंकि बहुत सारे प्लेटफॉर्म डिस्ट्रॉय भी तो हो गए थे।
और प्लेटफॉर्म नीचे जाने लगते हैं, बहुत फास्ट होता है और लोगों को ऐसा लगता है कि उनका ब्लड उनकी बॉडी से बाहर निकल आएगा। और धीरे धीरे ये प्लेटफॉर्म अंदर चले जाते हैं और प्लेटफॉर्म के आसपास फिर से फॉग अच्छा खासा इकट्ठा हो जाता है। मतलब जैसे आप ऐसे नरक में चले जाते हो, हेल में, एकदम जमीन के अंदर धंस के, कुछ वैसा होता है, कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। और फाइनली प्लेटफॉर्म अब रुक जाता है। वांगलिंग कुछ तो फील करता है, खतरा, और ये अचानक से अपने राइट हैंड को चलाता है, फॉग को थोड़ा पीछे ढकेलता है। तो यहाँ पर इसे एक बीस्ट दिखाई देता है, बीस्ट जो कि पस से भरा हुआ था, और वांगलिंग इसे चमाट मारता है और फिर ये बीस्ट गायब हो जाता है। और ऐसे बहुत सारे लोगों के साथ होता है जो ध्यान नहीं दे पाते वो इंजर्ड हो जाते हैं, बट वांगलिंग इस बीस्ट को पहचान जाता है। ये कुछ वैसा ही बीस्ट था जो कि एंशिएंट गॉड के सर से निकला था डेमन स्पिरिट लैंड में। तो बाकी लोग भी सेम काम करते हैं, जो फॉग था उसे दूर फेंकने लगते हैं और इस समय लोगों को ह्यूमैनॉइड बीस्ट ये दिखाई देने लगते हैं, मतलब कितने थे गिन नहीं सकते। अब इस दौरान यहाँ पर एक ओल्ड वुमेन थी जिसके आसपास जाने पर लोग कंफ्यूज हो जाते थे। वो बोलती है कि फेलो कल्टिवेटर्स देखो हम लोग यहाँ पर एक साथ ही आए हैं तो कुछ ना कुछ हमारा कनेक्शन है, तो सभी लोग फुल बैटल से फाइट करो तभी हम आगे बढ़ सकते हैं। और ये बताती कि मैंने ओल्ड रिकॉर्ड्स पढ़े हैं क्लैन के, तो मुझे थोड़े बहुत Ancient Tomb के बारे में पता है। हम तो एकदम बाहरी हिस्से पे हैं और जब तक इन्हें पार नहीं करेंगे तब तक हम अंदर नहीं जा पाएंगे टॉम के अंदर। वांगलिंग इन बीस्ट को देख रहा था, इनके अंदर इमोशंस थे और ये आराम से इथीरियल फायर यूज कर सकता था। और इथीरियल फायर के, के बारे में बहुत कम लोग जानते हैं, खास करके थर्ड स्टेप कल्टिवेटर्स। जैसे कि कहा यह जाता है कि अगर इथीरियल फायर है तो आप बस हाथ घुमाओ और अगर हजार लोग सामने खड़े हैं या लाखों लोग, सबके अंदर में आप आग जला सकते हो, क्योंकि इमोशंस उनके थोड़े से फ्लक्चुएट कर रहे हैं। तो लोगों को लगता है ये रूमर्स है, मतलब क्योंकि लोगों ने देखा नहीं था ये पावर, किसी को नहीं पता था। बस यहाँ पर वो जो सीलिंग एक्सटर्मिनेशन क्लैन वाली लड़की थी उसे पता था। इवन ये जो वुमेन इन वाइट थी, यानी जो इंपेरियल कॉन्कुबाइन है, उन्हें भी नहीं पता था, क्योंकि इथीरियल फायर भाई वैसे भी इनविजिबल होता है। और यहाँ पर हजारों की संख्या में ह्यूमैनॉइड बीस्ट थे, फास्ट थे, काफी फेरोसियस थे। और वांगलिंग के ग्रुप में कितने लोग थे? पच्चीस थे। और ये जो बीस्ट वगैरह थे इनमें थर्ड हेवंस ब्लाइट पर भी थे और मिनिमम जो पावर था वो निर्वाणा शैटर के पीक पर था। चलो एक दो होते तो कम था, लेकिन हजारों में है ये। अब वांगलिंग जो इसका वो जो टेन मिलियन स्वॉर्ड रेज हो रहा थी, वो डियर अटैक वो यूज करता है और बहुत सारे बीस्ट को मार देता है। पर जैसे ये मरते हैं रेड लाइट चमकता है और वो खुद को भी सेल्फ डिस्ट्रक्ट कर रहे थे, तो पावर और ज्यादा बढ़ता है, जिसे बहुत सारे खुद को एक साथ एक्सप्लोड कर देते हैं और एक्सप्लोजन में फिफ्थ हेवन ब्लाइट का पावर होता है। बट वांगलिंग इस दौरान इसके आसपास एक शील्ड प्रकट होता है, वही लाइट शील्ड। तो जो भी पावर आता है वो रिफ्लेक्ट हो जाता है और जो कुछ पीछे से बीस्ट वांगलिंग पर अटैक करने वाले थे दोबारा से आ रहे थे, वो इसके द्वारा हिट कर दिए जाते हैं और वो भी कोलैप्स कर जाते हैं। लेकिन फिर से कुछ अपने को एक्सप्लोड करते हैं और वांगलिंग अब बीच में फंस चुका था। लेकिन वांगलिंग का जो ये लाइट और शैडो शील्ड था वो चमकता है और उसे रिफ्लेक्ट करते रहता है। और ये शील्ड जो कि बहुत ज़्यादा चमकता है तो वांगलिंग का एक्सप्रेशन कोई देख नहीं सकता था। पर वांगलिंग इस समय कुछ चीज़ें देख रहा था। जैसे ही बीस्ट एक्सप्लोड कर रहे थे तो एक वाइट एनर्जी निकल रहा था, कुछ को वांगलिंग क्योंकि मार भी रहा था तो ये इसके बॉडी में एंटर कर रहा था। बस बेसिकली ये एंशिएंट गॉड पावर नहीं था, ये लाइफ फोर्स था, तो जिसकी वजह से इसके बॉडी में एंटर करता तो इसकी इंजरीज हील हो रही थी।
कल्टीवेटर्स को डिवोर करके जो ये निकाल रहा था उससे ज़्यादा बेहतर थी। और वांगलिंग को अब मजा आता है, ये प्लेटफॉर्म को छोड़ता है और आगे बढ़ता है। बाकी कल्टीवेटर रेजिस्ट कर रहे थे, कुछ लोग तो बीस्ट के सेल्फ डिस्ट्रक्शन में फंस जाते हैं और इंजर्ड भी हो चुके थे, फिर दूसरे एक्सप्लोड कर देते थे तो कुछ एक मारे भी जाते हैं। सबसे रिलैक्स वो वुमेन इन वाइट थी, मतलब वो स्पेल भी यूज नहीं कर रही थी। इसके आसपास कोई भी बीस्ट आता था तो वो गायब हो जाता था ब्लैक गैस की वजह से, या पीछे भाग जाता था। और वांगलिंग अब तो स्लॉटर के मूड में लग जाता है कि कितनों को मार लो और कितने की कितनों की औरा को एब्जॉर्ब कर लो। जैसे अब ये किसी को भी एक्सप्लोड ही नहीं करने दे रहा था, सीधा मार दे रहा था। और इसकी इंजरीज रिकवर लगातार हो रही थी। और बाकी कल्टीवेटर एक्साइटेड हो जाते हैं, मतलब वांगलिंग की तरफ प्यार से देखते हैं, इज्जत से कि यार ये हमें बचा रहा है। बट वांगलिंग को फर्क नहीं पड़ता। मिडिल एज मैन जिनके पास एक तलवार था, जो वाइन जग पी रहे थे, वो इस समय स्माइल करते एक बीस्ट को मारने के लिए। तभी वांगलिंग एकदम लाइटनिंग के समान आता है और बीस्ट को मार देता है, फिर निकल जाता है। मिडिल एज मैन कुछ नोटिस करते हैं और अब इन्हें समझ में आ जाता है, और बहुत लोगों को भी कि ये बंदा क्यों ऐसा कर रहा है। लेकिन इस दौरान हजार को वांगलिंग मार चुका था, तीस परसेंट खुद को सेल्फ डिस्ट्रक्ट कर चुके थे, लेकिन बाकी जो हजार के आसपास थे वो अपना एक झुंड बना लेते हैं और वांगलिंग सीधा इस ग्रुप की तरफ बढ़ता है। और वांगलिंग के पीछे में वो वुमेन थी, सीलिंग एक्सटर्मिनेशन क्लैन वाली, जो डरी हुई थी, और वुमेन इन वाइट थी जिसे फर्क ही नहीं पड़ता। इनको भी पता था कि ये पिल्स के समान है ये बीस्ट, तो ये भी मारना चाहते थे। जैसे कुछ लोगों का आवाज आता कि फेलो कल्टीवेटर, मतलब व्हाइट रोब कल्टीवेटर, वांगलिंग सफेद कपड़ों में था, तो हम साथ में बैटल करते हैं, आप अकेले क्यों कर रहे हो। वांगलिंग के इस दौरान एंशिएंट गॉड स्टार घूमते हो, पहला वाला स्टार चमकता है, एम्परर फर्नेस बाहर निकलता है और हजार फिश को सीधा घेर लेता है और वांगलिंग इन्हें डिवोर कर जाता है, मतलब फर्नेस के अंदर खींच लेता है और रिफाइन करने लगता है। वो सेल्फ डिस्ट्रक्ट भी नहीं कर पाते। अब कल्टीवेटर्स को समझ में आता है और ये सब और वांगलिंग के अंदर एब्जॉर्ब हो जाते हैं, कोई भी बीस्ट बचता ही नहीं है। और वांगलिंग अब प्लेटफॉर्म पर आ जाता है, देखता कि इन लोगों के अंदर इमोशंस थे फिलहाल, लेकिन कोई आगे नहीं आता वांगलिंग से फाइट करने। एक्सटर्मिनेशन क्लैन वाले तो शांत थी, थोड़ा सा आगे देखती भी है तो वांगलिंग इसकी तरफ देखता है, यह डर जाती है, पीछे हट जाती है। सभी लोग अपने अपने प्लेटफॉर्म पर वापस आ जाते हैं, लेकिन पसंद किसी को नहीं आता है जो वांगलिंग ने किया था। बस केवल वो जो वुमेन इन वाइट थी वो एकदम तारीफ की नजर से वांगलिंग को देखती। अब जो प्लेटफॉर्म थे थोड़ा सा ट्रेम्बल करते हैं, हिलते हैं और अब आगे बढ़ने लगते हैं नीचे जाने की बजाय बहुत फास्ट। और वांगलिंग इस समय मूड में था कि भाई ये बीस्ट वगैरह तो मेरे काम के है, तो किसी को लेने नहीं दूंगा। फर्नेस के अंदर जो भी चीज़ें रिफाइन हो रही थी इसके बॉडी में आ रही थी और ये हील हो रहा था। और ये बोलता है अब समय आ चुका है पावर दिखाने का। लेफ्ट आई इसकी एक्टिवेट होती है, चमकना शुरू होती है। तो फिलहाल एक इनविजिबल फोर्स इन पच्चीस प्लेटफॉर्म को खींच रहा था और बहुत तेजी से आगे बढ़ रहे थे। मतलब स्पीड इतना था कि समझ लो हेवंस ब्लाइट का जो कल्टीवेटर होता है उसके स्पीड के बराबर। और वांगलिंग शांति से आसपास की चीज़ों को देख रहा था और ये देखना चाहता था कि यहाँ पर क्या क्या चीज़ें हैं, कितना मिस्टीरियस है ये जगह। और इसे फील होता है कोई तो इस पर ध्यान बना के है, और इस पर ही नहीं पूरे कल्टीवेटर्स पर। और ये अंदाजा लगा था कि यार बहुत सारे लोग एंटर किए, हम एक साइड से जा रहे हैं, बाकी साइड से भी सेम चीज़ें हो रही होंगी और लोग एंटर कर रहे होंगे। कुछ घंटे बीत जाते हैं, फॉग अभी भी था बट पहले से थोड़ा कम। और लोग जब सामने चीज़ें देखते हैं तो हैरान थे। सामने में एक टॉम दिखाई देता है, ऐसा लग रहा था यहाँ पर हज़ारों सालों से, दस हज़ार सालों से कोई एंटर नहीं किया था। और बहुत सारे स्पेशल रिफ्ट्स थे, मतलब अगर आप टकराए तो अंदर खींच लिए जाओगे, कहाँ जाओगे पता नहीं।
और इन्हें सामने में एक दस हजार फीट का एंशिएंट गॉड दिखाई देता है, जो कि एक घुटनों पर झुका हुआ था। चेहरे पर अलग एक्सप्रेशन थे, बट जो थर्ड आई जहाँ पर था वहाँ पर होल था, वहाँ से ब्लड निकल रहा था। और इन लोगों को समझ में आ जाता कि इसके साथ हुआ क्या होगा, इसकी पैर की हड्डी टूट गई होगी तो इसे नील डाउन होना पड़ा था। और आसपास ब्लडी मिस्ट था। एंशिएंट गॉड के राइट साइड में एक और फिगर था जो कि चार हज़ार फीट लंबा था, वो भी नील डाउन था। और इसका लेफ्ट आई एकदम मैडनेस से मानो भरा हुआ था, राइट आई खाली था, मानो किसी ने राइट आई से निकाल लिया हो उसकी आंख ही। और एंशिएंट गॉड के लेफ्ट साइड में एक तीस तीन हज़ार फीट का एंशिएंट डीमन था। अब डीमन का देखो लेफ्ट आई में पावर होता है तो इसका लेफ्ट आई खाली था और राइट आई में एक डर देखा जा सकता था, मतलब वो मर चुके थे बट उनका पुतला अभी भी वहां पर था, तो एक्सप्रेशन वैसा दिख रहा था। एंशिएंट गॉड प्लेटफॉर्म को मानो पकड़ के था और एंशिएंट डीमन और डेविल मानो यहाँ पर प्लेटफॉर्म की पूजा कर रहे थे। और यहाँ पर जो ब्लड वगैरह था थोड़ा बहुत, ये जो ह्यूमनाइड बीस्ट थे उन्हें एब्जॉर्ब कर रहे थे। और दो कल्टीवेटर्स को ये पलक झपकते निपटा भी देते, मतलब बीस्ट अब फिर से अटैक करना शुरू करते। और वांगलिंग तो सोच रहा था यार इन बीस्ट को अगर डिवोर कर गया तो रिकवर कर जाऊंगा। तो बाकी जो कल्टीवेटर्स थे इससे पहले चार्ज कर जाते, मतलब वांगलिंग अभी सोच रहा था और वो लोग आगे बढ़ जाते क्योंकि उन्हें भी पता था कि इससे फ़ायदा तो होगा। और इनका प्लान यही था कि अगर ये वाइट कल्टीवेटर फिर से अकेले लेने की कोशिश किया तो हम मिल के मार देंगे। खास करके वो जो फैट बॉय था वो मन में सोचता है कि यार अगर ये ज़्यादा किया तो मैं इसे मार दूंगा और इसका सोल को रिफाइन कर लूँगा अगर इसने दस से ज़्यादा मारे तो। थिन ब्लैक कल्टीवेटर का भी सेम मोड था। मैन इन पर्पल भी जो था वो भी यही सोचता है कि ये बंदा स्ट्रांग है लेकिन ज़्यादा किया तो भाई फिर बचेगा नहीं। और वो जो ओल्ड वुमेन थी वो भी कुछ वैसा ही कह रही थी कि यहाँ पर जो ऑफर्स है सबके लिए, मतलब ये तुम अकेले नहीं ले सकते, सब मन में कहते हैं। खास करके वो मिडिल एज मैन जो था, जो जग पी रहा था, वाइन जग, वो भी बोलता है कि यार तुम थर्ड स्टेप कल्टीवेटर भी नहीं हो तो इतना लालची नहीं होना चाहिए। बट सीलिंग एक्सटर्मिनेशन क्लैन वाली लड़की ये सब देख रही थी और काफ़ी खुश होती कि चलो अच्छा है, ये सब लोग मिल के इससे फाइट करेंगे। लेकिन फिर इसे याद था कि वांगलिंग कितना खतरनाक है, क्योंकि वांगलिंग शांत था, उसकी आंखों में कोल्डनेस आता है और इस समय तक तो वो लेफ्ट आई में जो फायर था वो एक्टिवेट हो रहा था और अब काफ़ी तेज़ी से आगे मूव करता है और काफ़ी तेज़ी से सबको पार कर जाता है कि किसमें दम है। लोगों को और गुस्सा आता है। अब लोग वांगलिंग पर अटैक करने वाले थे, वांगलिंग कुछ नहीं करता, बस राइट हैंड को आगे मूव करता है और यहाँ पर जो भी फियर्स बीच थे वो चीखने लगते हैं और ज़्यादा चीखने लगते हैं, हज़ार पलक झपकते मर जाते हैं और जो वाइट लाइफ फोर्स था वांगलिंग के बॉडी में एंटर कर जाता है। और आसपास अब लोग थोड़ा सा हीट के और फील करते हैं, आग फैलते रहता है, ज़्यादातर बीच जो क्लोज रेंज में आता है वो मरते जाते हैं। और वांगलिंग के ओरिजिन सोल की जो इंजरीज थी तेजी से रिकवर कर रही थी, पलक झपकते दस हजार तीन बीस्ट वांगलिंग मार चुका था और वांगलिंग की इंजरी अब रिकवर हो जाती है और जो भी इसका एंडलेस फायर था, इथीरियल फायर, इसके लेफ्ट आई में वापस आ जाता है। और वांगलिंग अब बोलता है कि कौन मुझे मारने वाला था, और इस समय इसके लेफ्ट आई में नाइन कलर का इथीरियल फायर देखा जा सकता था, फटती है लोगों की नाइन इथीरियल फायर कल्टीवेटर, क्योंकि ऐसे कल्टीवेटर्स दस हजार साल में एक आधी पैदा होते हैं, क्योंकि वांगलिंग ने बस एक राइट हैंड ऐसा घुमाया था और दस हजार बीस्ट मारे गए थे। और जैसे ही वांगलिंग की तरफ देखता है लोग पीछे हटना शुरू हो जाते हैं, खास करके वो जो व्हाइट वुमेन थी जो कि एकदम शांत थी, जिसको फर्क भी नहीं पड़ता था, उसकी आंखों में एक चमक आता है। फिलहाल इसके दिल की धड़कनें थोड़ी सी बढ़ जाती है। लोगों के इमोशंस अब थोड़े फ्लक्चुएट कर रहे थे और जैसे भी किसी का इमोशन दिखेगा ये उनके लिए बड़ा डैमेज था। बट वांगलिंग भी होशियार था, ये यहाँ पे फालतू में बैटल क्यों करे, और जब तक इसको फायदा ना हो ये वैसे भी किसी को मारता नहीं। वांगलिंग एक बंदे की तरफ देखता है जिसने बोला था, मतलब इन लोगों ने खुल के बोला था कि तुमने ये बोल रहे थे कि अगर मैं दस से ज़्यादा बीस्ट रिफाइन मार दिया तो तुम मेरे सोल को रिफाइन करोगे, मतलब फैट बॉय हिल जाता है, ऐसा मालूम था भाई इथीरियल फायर कल्टीवेटर ये रिफाइन कर ही नहीं सकता। फैट कल्टीवेटर पसीने में एकदम भीग जाता है, ऐसा फील करता है कि इसके अंदर में एक आग जल रहा है, मुंह सूखने लगता है। ये बोलता है कि हाँ मैंने कहा था, उम्मीद आप मुझे माफ़ कर दोगे, और मेरे माफ़ी के बदले ये मैंने प्लेटफॉर्म से मिला था कि आप ले सकते हो। वांगलिंग के हाथ में ये एक स्केल देता है। अब वांगलिंग दूसरे बंदे की तरफ देखता है कि तुम बोल रहे थे अगर मैंने एक, एक भी एक्स्ट्रा बीस्ट मारा तो तुम मुझे मार दोगे। फैट कल्टीवेटर तो अब शांत हो जाता है, मतलब साइड साइड में हट जाता है। फिलहाल ये जो दूसरा बंदा था ये भी बोलता है कि यार मैं थोड़ा सा ज़्यादा रेकलेस हो गया था, और एक ब्लैक स्वॉर्ड वांगलिंग को देता है। वांगलिंग इतना तो फील करता है ये जो कल्टीवेटर था ब्लैक रूम में, इसके अंदर से जो फ्लक्चुएशन थे उतने स्ट्रांग नहीं थे। इसके आईब्रोज के बीच में एक मिस्टीरियस पावर है जो कि शायद सील्ड है। फिर वांगलिंग देखता है एक तीसरे बंदे की तरफ कि तुम मुझे स्क्रैम बोल रहे थे कि निकलो यहाँ से। ये था मैन इन पर्पल। इसके भी पसीने छूटने लगते और इससे भी अपना ट्रेजर देना पड़ता है। और वांगलिंग अब चौथे बंदे की तरफ देखता है कि तुम ये बोल रहे कि अगर मैं बात नहीं माना तो तुम मुझे मार दोगे। ओल्ड वुमेन की तरफ देखता है। ये थोड़ी स्ट्रेंज थी क्योंकि वांगलिंग इसके अंदर से इमोशंस फील नहीं करता है, मतलब इसने छिपा के रखे थे। लेडी काफ़ी डेमोनिक नज़र से वांगलिंग को देखती है, क्या सोच रही थी पता नहीं, बट वांगलिंग रब से आगे बढ़ता है, एकदम बिजली के समान इसके सामने प्रकट होता है। लेडी पीछे हटती है और कुछ सील्स एक्टिवेट करती है। आसपास का एरिया थोड़ा सा डिस्टॉर्ट होने लगता है, हिलने लगता है। वांगलिंग राइट हैंड को बस ऐसा आगे फेंकता है, ऐसा फहराता है, लहराता है, और यहाँ पर बिजलियाँ कौंधने लगती है। दोनों का अटैक एक दूसरे से टकराते हैं। आसपास काफ़ी चीज़ें इंटेंस होने लगती है और लेडी अब ब्लड वॉमिट करती है, लोग पीछे हट जाते हैं। वांगलिंग इसका हाथ मानो तलवार के समान था, आगे बढ़ता है। आसपास एंटी एंशिएंट ऑरा फैलने लगता है, एक फिंगर ऑफ टाइम कुछ ऐसा अटैक था ये। इस लेडी को लगा था कि ये वांगलिंग की स्ट्रेंथ को ज़्यादा समझ रही है, लेकिन शायद इसने अभी भी कम ही समझा था, क्योंकि इस बंदे का पावर फिफ्थ हेवन ब्लाइट के बराबर था। अब ये लेडी अपने और स्पेल्स को एक्टिवेट करती है, आसपास पिंकिश धुआं निकलता है, मतलब एक स्मेल था उसमें। वांगलिंग का विजन थोड़ा सा डिस्टॉर्ट हो जाता है, ब्लरी हो जाता है, और वांगलिंग के आसपास कुछ ऐसे लोग दिखाई देते हैं जिन्हें यह जानता था। थोड़ा ये कंफ्यूज हो जाता है। लेडी जो सीलिंग एक्सटर्मिनेशन क्लैन की थी वो पहचान जाती है ये स्पेल को और समझ जाती कि ये लेडी सीलिंग फैंटम क्लैन की, मतलब ये थोड़ा सा इल्यूजन्स बना सकती है। आसपास के कल्टीवेटर भी इस ऑरा से अफेक्ट होने लगते हैं। वांगलिंग इस पिंक मिस्ट की तरफ अटैक करता है, पिंक मिस्ट पीछे हटने लगता है, मतलब वांगलिंग का थंडर अटैक था तो पावरफुल था, और वांगलिंग का जो एक अटैक था, फिंगर अटैक, इस लेडी के थर्ड आई को टच करता है। लेडी काफी पीछे जाके गिरती है। इसके जो इमोशंस छिपे हुए थे अब वो दिखने लगते हैं, तो इथीरियल फायर जलाना शुरू करता है। बाकी कल्टीवेटर्स भी अब शांत हो जाते हैं, उन्हें समझ में आ जाता कि क्या हो रहा था। इस लेडी ने सीलिंग फैंटम स्पेल यूज किया था, तो सभी कंफ्यूज हो गए थे। वांगलिंग ने इस लेडी पर जानबूझ के अटैक किया था क्योंकि इससे इसका सीक्रेट जानना था। अब तो ये जान चुका था, तो इसे मारता नहीं है। इथीरियल फायर को भी ये बुझा देता है और ये फायर इसके बॉडी में वापस आ जाता है, लेकिन फायर सीड हल्का सा इसके बॉडी में छोड़ देता है कि अगर कुछ भी करेगी तो अंदर से ये जला देगा। और फिलहाल ये लेडी भी एक ट्रेजर वांगलिंग को दे देती है। सभी बंदे ऐसा ही करते हैं जिन्होंने वांगलिंग को डिसरेस्पेक्ट किया था, खास करके बस वो जो वाइट वुमेन थी वो काफी स्माइल करके वांगलिंग को देख रही थी। और इस दौरान इसका जो प्लेटफॉर्म था हवा की तरफ पड़ने लगता है और ये बोलती है कि यहाँ पर एक ट्रेजर है इस सील्ड लैंड में, अगर तुम इंटरेस्टेड हो तो ले सकते हो, उम्मीद है हम फिर मिलेंगे Ancient Order Tomb में। और जो यहाँ पर बहुत सारे स्पेशल रिफ्ट खोले थे ये उसमें प्रवेश कर जाती है। वांगलिंग कुछ बोलता नहीं, मतलब ये लेडी कान में बोल के जाती है, शायद वांगलिंग नहीं बस सुना होगा। अब सभी लोगों की नजरें सामने पड़ती जहां पर मैंने बताया था एंशिएंट गॉड था, साइड में एक एंशिएंट डेविल और दूसरे साइड में एंशिएंट डीमन था, और आसपास रेड फॉग फैला हुआ था प्लेटफॉर्म पर। मतलब यहाँ पर कुछ तो सील था जो बहुत पावरफुल था, जिसके बारे में उस लेडी ने बताया था। पर वांगलिंग इसकी नजरें सामने की तरफ पड़ती है, यहाँ पर इसे कुछ फील होता है। नौ बड़े और प्लेटफॉर्म जो कि इनकी तरफ पड़ रहे थे, पीछे से या कहीं से आ रहे होंगे। और वो लोग मतलब हर एक प्लेटफॉर्म पे लोग थे, वो खुश हो जाते हैं। एक उसमें से आवाज में बोलता है कि यार यहाँ पे तो लोग हैं, चलो सब अपने अपने ट्रेजर्स दे दो। स्पेस होल से यहाँ पर नौ रिफ्ट, नौ प्लेटफॉर्म प्रकट हुए थे। तो स्टोरी यहीं समाप्त करते हैं, मिलते हैं फिर कल एक नए Video के साथ।